तो आज ये pqrs के कुछ प्रश्न हम लेने वाले हैं, है ना, देखते हैं। मेरे साथ साथ आप इनको सॉल्व करने की कोशिश करना, जैसे जैसे मैंने बता रखा है ना। तो आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं, पहले अपने से आंसर जो है ट्राई करें, इसके बाद में जो है देखें। तो अब आया दीज। अब देखो यहाँ से दीज है ना, तो जब भी इस तरह के छोटे होते हैं ना ये, मतलब तो आप क्या है, जो भी आपको समझ में आए ना, जो कुछ भी दिख जाए आपको, कि कोई क्लू दिख जाए या फिर ऑप्शन है ना, जो भी मर्जी हो आपकी, छोटे में आप कोई भी ट्रिक इस्तेमाल कर सकते हो अपनी। तो अब देखो यहाँ पर दीज लिखा हुआ है, तो दीज क्या, कोई आदमी, कोई वस्तु है, कुछ कुछ चीज़ होगी ना, उन्हीं की तरफ, उन्हीं के लिए तो कहा गया है दीज। तो अब दीज क्या हो सकता है, दीज के बाद अबाउट आ सकता है, विथ आ सकता है, विल आ सकता है, या फिर एक्सपेरिमेंट ही तो आएगा ना, कि दीज एक्सपेरिमेंट्स है ना, कि ये प्रयोग, बस बात खत्म। तो यानी कि हमारा आंसर, हमारा जो आंसर है वो क्यू से शुरू होगा, क्यू से सिर्फ जो है एक ही शुरू हो रहा है और वो है ए, क्यू एस आर पी। अब इतनी जल्दी हमें मिल गया, तो मैं कह रहा हूँ ना जल्दी मिलेंगे वो आपको, बस आपको एक हिंट पकड़ में आनी चाहिए कि या तो आप पहली लाइन पढ़ने की कोशिश करो, है ना, उसके बाद देखो आपको कुछ क्लू मिल जाता है तो तुरंत उसकी अगली लाइन क्या आनी चाहिए, या फिर आप ऐसा करो सीधी लास्ट लाइन पे आओ अपनी, है ना, नंबर छः पे आओ और देखने की कोशिश करो इसके पहले क्या आनी चाहिए, है ना। कि देखो यहाँ पे जैसे बॉडीज़ लिखा हुआ है, तो आपको अगर पता हो तो हेवनली बॉडीज़ होता है ना, हेवनली बॉडीज़ होता है ना, स्वर्गीय बॉडीज़ है ना, देवीय बॉडीज़ या खगोलीय पिंड आप इनको कह सकते हो, है ना, हेवनली बॉडीज़। अब जो है मैंने आपको बताया कि हमारा आंसर है ए। अब एक बार इसको एक बार चेक कर लेते हैं ना, पढ़ लेते हैं इसे कि भाई पहले आएगा क्यों कि these experiments by the scientist, कि ये प्रयोग वैज्ञानिकों के द्वारा, क्या लिखा हुआ है अगला, एस will supply us, हमें प्रदान करेंगे, क्या प्रदान करेंगे, आर विद अमेजिंग नॉलेज, मतलब बहुत ही ज़बरदस्त नॉलेज। इसके बाद है पी अबाउट द हेवनली, और इसके बाद है बॉडीज, है ना, खगोलीय पिंडों के बारे में जो है ये वैज्ञानिकों के द्वारा जो प्रयोग किए जा रहे हैं हमें बहुत ही ज़बरदस्त जानकारी देंगे। अगला देखते हैं, तो इसको ट्राई करो आप अपने से सबसे पहले, है ना, इसके बाद देखते हैं कि क्या है। One evening he lit a large lamp in the bedroom and sat near his wife. तो क्या कहती है पहली लाइन कि क्या किया किसी व्यक्ति ने जो है एक इवनिंग में कि he lit a large lamp, उसने कोई एक लैंप को जलाया बेडरूम में और अपनी बीवी के पास में बैठा। अब बैठने के बाद में उसने क्या किया, लैंप जलाया, बीवी के पास में बैठा। इसके बाद में हमें देखना है ऑप्शंस को अगर हम देखें तो यहाँ एस आ रहा है, यहाँ एस आ रहा है, यहाँ आर आ रहा है, यहाँ आर आ रहा है, यानी कि पी और क्यू तो नहीं आएंगे। तो ये पी हट गया, ये क्यू हट गया, है ना। पहला जो हमारा ऑप्शन आएगा जो वाक्य की शुरुआत होगी, या तो आर आना चाहिए या फिर एस आना चाहिए। तो उसने लैंप जलाया और लैंप जला के अपनी बीवी के पास बैठ गया। इसके बाद में उसने क्या किया, shall I read you something he asked, what shall I read he continued. तो अब देखो इन दोनों लाइन्स में से आर और एस में से पहले आएगा आर, क्योंकि भाई पहले वो पूछेगा ना कि उसने अपनी बीवी से पूछा shall I read you something, कि भाई मैं तुम्हारे लिए कुछ पढ़ूं।
पहले मैं तुम्हारे लिए कुछ पढ़ूं उसके बाद ही तो आएगा ना ही कंटिन्यूड। कंटिन्यूड का मतलब है वो जारी रहा, पहले उसने कुछ पूछा, इस पूछने के बाद में आएगी ये लाइन। तो हमारा आंसर जो होगा वो आर से उसकी शुरुआत होगी, shall I read you something. तो आर से शुरुआत होगी तो एस वाले ये दोनों ऑप्शन जो है हमारे हट गए। तो या तो आंसर हमारा ए आना चाहिए या फिर आंसर सी आना चाहिए ना। तो अब चेक कर लेते हैं कि या तो ए या फिर सी। तो पहले उसने पूछा shall I read you something, he asked. अब जब वो पूछेगा तो उसे कुछ जवाब मिलेगा, why not was the answer, कि भाई जब उसके हस्बैंड ने उसे पूछा कि भाई मैं तुम्हारे लिए कुछ पढ़ूं, तो क्या कहा उसकी बीवी ने, why not was the answer. तो आर के बाद आ गया पी। इसके बाद में उसने दोबारा पूछा what shall I read, he continued, है ना, बना रहा वो लगातार कि भाई क्या पढ़ूं मैं तुम्हारे लिए, what ever you like, जो भी तुम्हें पसंद हो। He was somewhat taken aback by her answer. Taken aback का मतलब होता है हतप्रभ रह जाना, है ना, बिल्कुल एकदम आश्चर्यचकित, हक्का बक्का रह जाना कि भाई जो उसकी बीवी ने आंसर दिया ना उससे वह जो आश्चर्यचकित रह गया। तो इस तरह से ये पूरे ऑप्शंस जो है एक तरीके से हमारे सारे क्लू जो है एकदम फिट हो गए किसमें, ए में। तो 32 का हो जाएगा हमारा ए, आर पी एस क्यू। अगला देखते हैं। One day George Washington was riding along a road. तो ये क्या कर रहा था एक दिन, मतलब ये जो जॉर्ज वाशिंगटन है ये मतलब एक तरह सवारी कर रहा था अलोंग ए रोड, रोड के सहारे सहारे। अब इसके बाद में क्या आना चाहिए कि भाई वो रोड के सहारे सहारे जा रहा था, तो इसके बाद में क्या हुआ होगा। छठवां देख लेते हैं। George Washington dismounted and helped the soldiers to lift the beam. अब देखो इसने, देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, हेल्प्ड। भाई जो ये जो जॉर्ज वाशिंगटन है इसने क्या किया, हेल्प की। किन की हेल्प की, सोल्जर्स की। किस चीज़ में, टू लिफ्ट द बीम। अब देखो ये बीम का मतलब है कुछ एक कोई वजनी चीज़ होगी, इसको उठाने में सैनिकों की मदद की है ना जॉर्ज वाशिंगटन ने ना। तो अब देखो क्या हो सकता है यहाँ पे डिस टू लिफ्ट द बीम है ना, हमारे पास ऑप्शन है क्यू है, क्यू है, आर है और एस है। पी को हटाओ सबसे पहले, है ना, पी तो नहीं है ना, बिल्कुल ठीक, तो पी ऑप्शन में नहीं है तो पी तो हमारा आएगा नहीं। तो क्यू, आर और एस, इनमें से हमें क्लिक करना है कि क्या आना चाहिए। तो वह रोड के सहारे सहारे जाएगा। तो अब कौन सी लाइन इन तीनों में से लॉजिकल लगती है आपको, क्यू, आर और एस में से। देखो the corporal was giving them orders. अब देखो इसके बाद ये लाइन आ सकती है क्या, थोड़ा सा आप अपना देखना। One day George Washington was riding along a road, they needed just one more man. नहीं, they needed just one more man. ये क्या है कि मतलब ऐसा लगता है कि भाई बीच की लाइन है कि भाई कोई प्रयास कर रहा होगा, है ना, प्रयास करते करते जो है वो सफल नहीं हो पा रहा होगा, उसके बाद में लाइन कही जाएगी कि they needed just one more, है ना, वन मोर मैन। अब इस लाइन को देखो आप, on the way, on the way मतलब है कि भाई वो अपने रास्ते पे जा रहा था और अपने रास्ते के दौरान, ऑन द वे का मतलब है मार्ग में, He saw soldiers lifting a heavy beam, उसने कुछ सैनिक देखे जो कि लिफ्ट कर रहे थे, जो कि उठा रहे थे एक हैवी बीम। अब आपको बीम का नहीं पता ना एग्जैक्ट अर्थ, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना, बस आप अब ये इतना तो पता चली गया ना कि भाई कुछ कुछ है। भाई क्लोज टेस्ट करोगे आप, पैसेज करोगे, PQRS करोगे, हर जगह कुछ ना कुछ ऐसे शब्द आएंगे जिनका अर्थ आपको पता नहीं होगा। तो आपको क्या है कि पैसेज की टोन समझते हुए ना कि भाई पैसेज में क्या बात कर की जा रही है, उसी अनुसार आपको गैस करने की कोशिश करना है कि हाँ भाई ठीक है ये बात हो रही है इसमें। तो अब इसके बाद एकदम ये लॉजिकल लगता है, एकदम करेक्ट कि भाई अपने मार्ग पे उसने देखा कि कुछ सोल्जर्स जो क्या कर रहे थे, वे बीम को जो है उठाने की कोशिश कर रहे थे। तो हमारा आंसर जो है आर से शुरू हो जाएगा, तो एक ही ऑप्शन है हमारा आंसर are से शुरू होने वाला, तो आंसर हो जाएगा आर क्यू पी एस, पहला आंसर हो जाएगा इसका ए। एक बार चेक कर लेते हैं इसे, है ना, तो आर क्यू पी एस, तो सबसे पहले आ गया आर, है ना, कि भाई on the way he saw soldiers lifting a heavy beam. इसके बाद आ जाएगा Q, the corporal was giving them orders, है ना, कि भाई कॉर्पोरल के द्वारा उन सैनिकों को जो है ऑर्डर्स दिए जा रहे थे, चलो क्यू लगा दिया। इसके बाद देखते हैं P, the beam was too heavy to lift without help, कि भाई वो जो बीम था वो इतना ज़्यादा भारी था कि बिना मदद के उठाया नहीं जा सकता था, बिल्कुल ठीक है, ये पी आ गया। They needed just one more man, उनको सिर्फ एक आदमी की और ज़रूरत थी। George Washington dismounted and helped the soldiers to lift the beam, कि भाई जॉर्ज माउंट जो ये जो जॉर्ज वाशिंगटन इन्होंने क्या किया, इन सोल्जर्स की हेल्प की इस बीम को उठाने में। तो बस ये मिल गए चारों के चारों हमारे, एकदम बिल्कुल फिट हो गया काम। तो कहने का मतलब है कि भाई एकदम आंसर तो हमें तभी मिल गया था, आर जैसे ही मिला हमें, आर और किसी ऑप्शंस में नहीं है तो आंसर तो हमें तभी मिल गया ना। लेकिन ये मैंने आपको जो है एकदम बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योर करने के लिए, तो आप भी ऐसा कर सकते हैं कि जहाँ भी आपको लगे ना नाइन्टी परसेंट आप श्योर हैं, तो एक बार जो आपने ऑप्शन लगाया उसके चारों को जो है फटाफट एकदम जो है पूरे चारों को जोड़ के एक बार पढ़ लें उस सेंटेंस को, तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाए कि भाई कोई डाउट ना रहे, है ना। तो थर्टी थ्री का हो जाएगा हमारा A, R Q P S. अगला देखते हैं, थोड़ा सा बड़ा है, है ना, थर्टी फोर, लेकिन बड़ा है कोई दिक्कत नहीं बड़े में, यार ये तो कुछ ज़्यादा ही बड़ा है, इस पर आ ही नहीं पा रहा ठीक तरह से है। तो देखते हैं, पहले पढ़, पहले आप पढ़ते हैं, है ना, क्या पहली लाइन में क्या लिखा हुआ है कि the trial of Madhuri Gupta began on the morning of 22 March 2012, almost two years after she was first taken into police custody. देखो इसका मतलब समझो पहले क्या कहना चाह रहा है। The trial, trial का मतलब होता है सुनवाई, है ना, अदालत में जो सुनवाई होती है ना उसको कहा जाता है trial. The trial of Madhuri Gupta began on morning of 22 March 2012, कि 22 मार्च 2012 की सुबह को माधुरी गुप्ता की सुनवाई शुरू हुई। Almost two years after she was taken into police custody, कि भाई इसके मतलब दो साल पहले उसको पुलिस कस्टडी में लिया गया माधुरी गुप्ता को, और दो साल बाद में उसकी जो है सुनवाई शुरू हुई। यही तो लिखा हुआ है, ऑलमोस्ट लगभग दो साल बाद, after she was first taken into police custody, कि भाई जस्ट दो साल पहले उसको पुलिस कस्टडी में लिया गया था, हिरासत में लिया गया था, और उसके जस्ट दो साल बाद बाईस मार्च दो हज़ार बारह को उसकी सुनवाई अदालत में जो है शुरू हुई। अब इसके बाद देखना है हमें क्या आना चाहिए, है ना।
तो देखते हैं। एक चीज़ और, ये थोड़ा सा बड़ा हो रहा है ना, ऑप्शन से देख लेते हैं ऑप्शंस क्या कहते हैं इसके, कि P है, Q है, R है, S है। चलो ये तो बहुत अच्छी बात है कि चारों ऑप्शंस अलग अलग हैं, P है, Q है, R है या S है। तो एक भी अगर हमें लिंक पकड़ में आ गई ना एकदम सही, तो जो है हमारा मामला बन सकता है ना कि भाई एकदम करेक्ट, कि भाई एक भी हमें बिल्कुल पता चल गया कि जस्ट पहले के बाद में क्या आना चाहिए, या फिर छठे के पहले के बाद में क्या आना चाहिए, या फिर छठे के पहले क्या आना चाहिए। अगर ये हमें समझ में आ गया तो आंसर हमारा क्लिक हो जाएगा। छठा देखते हैं, the place presents a dim picture of the depressing realities of justice at work. The place, कि भाई किसी स्थान की बात हो रही है कि ये स्थान जो है दिखाता है, क्या दिखाता है, a dim picture. Dim picture का मतलब है एकदम धुंधली पिक्चर या फिर एकदम निराशा से भरी हुई पिक्चर है ना, उस तरह की धुंधली picture of depressing realities. Depressing realities का मतलब है कि निराश करने वाली यथार्थता। डिप्रेसिंग रियलिटीज़ का मतलब क्या हुआ कि ऐसा चित्र प्रस्तुत करता है वह वह स्थान जो है ऐसा चित्र प्रस्तुत करती है आपके सामने कि उससे आपके मन में जो है ना निराशा पैदा होती है। ऑफ जस्टिस एट वर्क है ना, realities of justice at work, कि भाई न्याय की वास्तविकता क्या है, उस वास्तविकता को दिखाता है वो स्थान जो है। तो अब ये क्लियर हुआ हमें कि भाई ये जो छठा है, जो छठी लाइन है, इसके अनुसार क्या है कि इस छठी लाइन के अनुसार इसके जस्ट पहले जो लाइन आनी चाहिए ना वो स्थान के बारे में होना चाहिए, तभी तो कहेंगे हम द प्लेस रिप्रेजेंट्स. छठे के पहले कुछ स्थान की बात होनी चाहिए। तो क्योंकि छठा जो है क्या कह रहा है, किसी स्थान के बारे में जिक्र कर रहा है। अब हम कोशिश करते हैं कि कुछ स्थान के बारे में कुछ क्लू दिख जाए हमें, है ना। तो ये देखो हमारे पास है ना कि भाई किसी स्थान के बारे में कोई बात हो रही हो, है ना, तो PQRS को हम चेक करते हैं। तो she was released on bail, उसको बेल पर रिहा किया गया। Shortly before ten A M Gupta was, she had been jailed, वह जेल में रही थी, है ना, जनवरी ऑफ दिस ईयर तक। इसके बाद में home to about four hundred court rooms, the complex is among the largest of its kind in Asia. अब देखो ये आ गया ना स्थान, home to about four hundred court rooms, कि भाई वह जो स्थान है द कॉम्प्लेक्स आ गया ना कॉम्प्लेक्स, कि मतलब वो जो जगह है, वो जो कॉम्प्लेक्स है उसमें लगभग कितने हैं कि मतलब एक तरीके से आप कह सकते हो कि 400 कोर्ट रूम्स हैं। Is among largest of its kind in Asia, यह स्थान जो है एशिया में अपने अपनी तरह का एक अलग ही अलग ही जगह है, मतलब कि भाई चार हंड्रेड अदालत है। तो बस इसी प्लेस की बात हो रही है। तो हमें ये क्लियर हो गया कि ये जो छठी हमारी लाइन है, ये जो हमारा पैराग्राफ है, इसकी जो छठी लाइन है इसके जस्ट पहले एस आएगा, ये हमें क्लियर हो गया। अब हम देख लेते हैं ऑप्शन की अगर एक ही ऑप्शन है ऐसा जिसमें लास्ट में एस आ रहा है तो वही हमारा आंसर है। चेक करते हैं, थर्टी फोर है ना। अब देखो इसको थर्टी फोर का ये जो डी ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है ना थर्टी फोर का डी, सिर्फ इसी में एस आ रहा है लास्ट में, तो बस क्या ये आंसर नहीं हो जाएगा हमारा आर पी क्यू एस। अब जो एक बार चेक कर लेते हैं तो आपको पूरा खेल जो है समझ में आ जाएगा कि भाई किस तरह से हुआ। तो कहने का मतलब है आगे से पीछे से कहीं ना कहीं कोई किसी भी जगह से कोई एक धागा पकड़ में आ जाए ना आपको, बिल्कुल एकदम वाजिब धागा, तो आपका मामला बन सकता है ना। क्योंकि जैसे ही मैंने छठा देखा तो मुझे समझ में आया कि भाई एक स्थान की बात हो रही है, तो लास्ट जो छठे से पहले जो लाइन आएगी उसमें उस स्थान का जिक्र होना चाहिए। तो वह स्थान की लाइन मैंने ढूंढ ली यहाँ पे है ना ये, तो बस मुझे ये पता चल गया कि एस सबसे लास्ट में आएगा, तो ये हमारा आंसर मैंने लगा दिया फटाफट, है ना, पूरे को पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं। अब जो है एक बार इसको पढ़ के देख लेते हैं ना। तो क्या कह रहा है वाक्य कि भाई माधुरी गुप्ता की ट्रायल जो है बाईस मार्च दो हज़ार बारह को शुरू हुई, लगभग दो साल बाद जब वह पुलिस कस्टडी में ली गई, है ना। इसके बाद में ऑप्शन के अनुसार क्या आना चाहिए, पहले आना चाहिए R. She had been jailed until January of this year, कि भाई वह जो है इस जनवरी तक जो है जेल में रही थी। When she was formally charged with violating the official secrets act उन्नीस सौ तेईस, भाई उस पर जो है चार्ज लगाया गया था, आरोप क्या लगाए गए थे उसके ऊपर कि भाई उसने क्या किया था, ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट उन्नीस सौ तेईस कोई कानून है, इस कानून का उसने उल्लंघन किया था। तो पहला आ गया आर। इसके बाद में कह रहा है पी कि she was released on bail, है ना, कि भाई उसको जो है बेल पर रिहा कर दिया गया था after having already serve twenty one months in Tihar jail, कि भाई तिहाड़ जेल में इक्कीस महीने बिताने के बाद में उसको जो है रिहा कर दिया गया था, है ना, in Tihar jail waiting for a trial, और मतलब वो सुनवाई का जो है इंतजार चल कर रहा कर रही थी वो, है ना। इसके बाद में आ जाएगा क्यू कि भाई शॉर्टली बिफोर टेन एम, है ना, बिल्कुल दस बजने के पहले, है ना, गुप्ता वाज चैटिंग एमिएबली, कि भाई ये जो माधुरी गुप्ता है यह मित्रवत ढंग से ना, एमिएबली का मतलब होता है मित्रतापूर्वक तरीके से ना, कि वह चैट कर रही थी, बातें कर रही थी किससे, विथ the policeman, policeman के साथ, on duty at North Delhi Tis Hazari court complex, है ना, तीस हजारी कोर्ट कॉम्प्लेक्स में जो है वह उससे जो है डिस्कस कर रही थी। इसके बाद में देखो एस कि भाई अब ये इसी के लिए कहा जा रहा है आगे, है ना, कि home to about four hundred court rooms, है ना, कि भाई ये जो तीस हजारी कोर्ट कॉम्प्लेक्स है ना, ये मतलब चार चार सौ इसमें छोटे छोटे जो है कोर्ट रूम है। The complex is among the largest of its kind in Asia, कि भाई ये जो कॉम्प्लेक्स है अपने आप में बड़ा ही एक तरीके से आप कह सकते हो कि बहुत ही ज़्यादा अनोखा है एशिया में। और ये जो स्थान है, this place represents a dim picture of depressing realities of justice at work. तो इस तरह से आप कह सकते हो कि ये जो है हमारा आंसर बिल्कुल ठीक है ना, थर्टी फोर का हो जाएगा हमारा D R P Q S. अगला देखते हैं थर्टी फाइव। हम्म, अगला देखो छोटा है ये तो, तो क्या आना चाहिए, हम्म, इमर्ज से शुरू हो सकता है क्या? क्रिया है ना ये इमर्ज, इमर्ज का मतलब होता है उभर के सामने आना, निकल के सामने आना। इमर्ज से शुरू हो सकता है क्या? नहीं। इसके अलावा हम्म, देखने की कोशिश करते हैं क्या आ सकता है कि भाई एस है, आर है, क्यू है ना, पी से तो नहीं होगा, है ना। इमर्ज्ड आउट ऑफ है ना, ये क्या है, वर्ब है। तो अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, इमर्ज्ड आउट है ना, कुछ निकल के बाहर आया है ना। तो क्या निकल के बाहर आया, क्या निकल के बाहर आया? ऑन the emerged हो सकता है क्या? Chief minister's family for its electoral fortune, ये देखो इनका कॉम्बिनेशन नहीं बन जाएगा क्या, हैज़ और ये E M E R emerged, इनका कॉम्बिनेशन नहीं बन जाएगा कि देखो है, इमर्ज्ड क्या है, वर्ब है, और हैज़ क्या है, हेल्पिंग वर्ब है। तो हेल्पिंग वर्ब के बाद में आपकी वर्ब आनी चाहिए या नहीं आनी चाहिए? तो क्या ये, ये कॉम्बिनेशन नहीं बन जाएगा? In the past one year, मतलब बीते एक साल में, the political party has emerged, कि भाई ये जो राजनीतिक पार्टी है ये उभर के सामने आई, निकल के सामने आई, has emerged out of its pathetic reliance on the chief minister's family for its electoral fortunes. तो बस ये हो जाएगा हमारा। तो सबसे पहले आना चाहिए हमारा आर, आर एक ही में है, तो यही हमारा आंसर हो गया, R P S Q, R P S Q. तो पैंतीस का हो जाएगा हमारा बी, है ना। एक बार इसका अर्थ समझा देता हूँ मैं आपको, है ना, देख लो इसका बिल्कुल कि भाई सबसे पहले क्या बताया मैंने, आर आएगा, है ना, कि इन द पास्ट ईयर, बीते पिछले साल में, द पॉलिटिकल पार्टी हैज, कि भाई ये जो राजनीतिक पार्टी है ये निकल के सामने आई है, उभर के सामने आई है, out of its pathetic reliance on. Pathetic का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा दयनीय, कि भाई ये जो पार्टी थी ना ये डिपेंड हुआ करती थी, है ना, निर्भर हुआ करती थी, रिलायंस ऑन किस चीज़ पर निर्भर हुआ करती थी, chief minister's family for its electoral fortune. वह पार्टी जो है चीफ मिनिस्टर की फैमिली पर निर्भर हुआ करती थी, है ना, चुनावी फॉर्चून्स के लिए, है ना, एक तरीके से। तो ये जो है पार्टी जो है बहुत ही बढ़िया तरीके से निकल के सामने आई है। तो ये हो जाएगा इसका B, R P S Q. अगला देखते हैं, हम्म, इसको देखने की कोशिश करो, है ना, ये भी छोटा है, किसी भी तरह से देख सकते हो, आगे से, पीछे से, ऊपर से, नीचे से, है ना। ऑप्शंस देख लो, पी क्यू क्यू एस, तो आर तो आएगा नहीं, है ना, नेवर टू लूज हर्ट, है ना, आर नहीं आएगा। इसके बाद में, इसके अलावा देखो आप छत्तीसवें में एस से आ सकता है क्या, एडवाइज्ड द सोल्जर, वर्ब से इस तरह से हो सकता है क्या वाक्य शुरू, एडवाइज्ड द सोल्जर। भाई एडवाइस के पहले कुछ आएगा ना, एडवाइस दी जाती है किसी को तो किसी ने दी होगी ना एडवाइस, उसके बाद ही तो आएगा ये एडवाइस, तो एस भी नहीं आ सकता। अब इसके बाद में अगर हम देखें तो कोशिश करते हैं हम कि एडवाइस जो है कौन देगा, एडवाइस देगा यहाँ पे कैप्टन है एडवाइस देने वाला। और कोई लग रहा है क्या आपको कोई एडवाइस देने वाला यहाँ पे? इस पी को देखो, क्यू को देखो, आर तो आना ही नहीं है, तो पी के बाद में क्या आना चाहिए आपका, आर आना चाहिए। नहीं पी के बाद नहीं, यहाँ पी के बाद नहीं, मैं ये कहना चाह रहा हूँ आपका कि भाई इस क्यू को देखो आप, the captain who was himself a brave man advised the soldier. भाई कैप्टन ही तो देगा ना एडवाइस, कौन देगा एडवाइस, कैप्टन ही देगा यहाँ पे, और कोई एडवाइस देने वाला तो नजर आ नहीं रहा। तो इस सबसे पहले आना चाहिए हमारा क्यू, इसके बाद में आ जाएगा हमारा ब्रेव मैन, कि भाई कैप्टन जो कि अपने आप में स्वयं एक शक्तिशाली व्यक्ति था, ताकतवर व्यक्ति था, बहादुर व्यक्ति था, एडवाइस्ड द सोल्जर, उसने सोल्जर्स को जो है एडवाइस दी, सलाह दी, नेवर टू लूज हार्ट, कि भाई कभी भी अपना दिल मत हारो, है ना, कभी भी अपना दिल मत हारो। इसके बाद में लगा दो पी, कि भाई जब आप युद्ध में संलग्न हो, इंगेज का मतलब होता है किसी काम में संलग्न होना, है ना, किसी काम में एक तरीके से कह सकते हो आप संलिप्त होना, कि जब आप युद्ध में दुश्मन के खिलाफ लड़ रहे हो तो अपने जो है हौसला मत हारो। कि captain who was himself a brave man, कि भाई कैप्टन जो कि अपने आप में स्वयं एक बहादुर आदमी था, उसने जो है एडवाइस दी, सोल्जर्स को सलाह दी कि भाई आप जो है अपना दिल मत हारो। कब मत हारो दिल, दिल कब मत हारो, जब आप युद्ध में संलग्न हो। तो इस तरह से 36 का हो जाएगा हमारा बी, क्यू एस आर पी। अगला देखते हैं, तो इसको देखने की कोशिश करो 37 को क्या आना चाहिए, है ना, छोटा सा है ये तो। Aggregate levels of under nutrition in India, है ना, अंडर न्यूट्रिशन का मतलब एक तरीके से कुपोषण की हालत जो है ना, उसका अगर लगभग अगर हम बात करें, है ना, उसका स्तर कितना है। एग्रीगेट लेवल का मतलब है कि एक आकलन करने की कोशिश करें ना हम कि भाई भारत में ये जो है एक तरीके से कुपोषण का स्तर क्या है, उस कुपोषण के स्तर को अगर हम देखने की करें इन इंडिया तो क्या हो सकता है। देखो तीन ही भरने हैं ना, पहला तो ये हो ही गया यहाँ पे ये, इसके बाद में पी क्यू आर में से ही लगाना है ना, तो किस क्या लगाए हैं देखो आप, क्यू है, क्यू है, पी है, आर है, है ना, यहाँ तो तीनों ही आ गए हैं ना। Aggregate levels of under nutrition in India, ये लगा दें, वर्ब लगा दें, remain shockingly high despite the impressive reduction in stunting in the last decade. कि भाई ये जो स्तर है ना, कुपोषण का स्तर है भारत में, रिमेन बना हुआ है, देखो रिमेन, ये ज़्यादा एकदम सही लग रहा है, बिल्कुल पूरा क्लियर हो जाएगा। तो ये तो छोटा है, आपको अगर ना कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं, तीनों को पढ़ के भी आप चेक कर सकते हो ना, पी क्यू आर देख लो, क्यू आर पी देख लो, या फिर आर क्यू पी देख लो, आपकी मर्जी हो जैसे। तो देखो इसको आप कोशिश करो तो एकदम क्लियर हो जाएगा आपको कि भाई aggregate levels of under nutrition India remain बना हुआ है, कैसा बना हुआ है, शॉकिंगली हाई, मतलब जो कुपोषण का स्तर है वो बहुत ही ज़्यादा उच्च बना हुआ है, despite the impressive reduction in, मतलब के बावजूद, डिस्पाइट का मतलब होता है के बावजूद, despite the impressive reduction in, कि भाई काफ़ी हद तक कमी होने के बावजूद, किस चीज़ में कमी होने के बावजूद, stunting in the last decade. अब देखो यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा तो नहीं, लेकिन आप कह सकते हो कि थोड़ा सा कठिन शब्द है स्टंट। स्टंट का मतलब होता है कि वृद्धि में कमी आना, किसी चीज़ को उगने से रोकना, है ना। Despite the reduction in stunting in the last decade, है ना, कि आप कह सकते हो कि भाई जो है स्टंट, मतलब भारत में जो है ना ये देखने को मिल रहा था हमें कि भाई ये जो स्टंटिंग देखने को मिल रही थी, है ना, वृद्धि में कमी को देखने को मिल रही, वृद्धि में कमी देखने को मिल रही थी, तो इसमें भी जो है काफ़ी कमी की गई कि ये जो स्टंटिंग हो जाती थी, यानी कि वृद्धि नहीं हो पाती थी, तो उसमें भी जो है काफ़ी कमी आई, रिडक्शन आई। इसके बावजूद भी जो कुपोषण का स्तर है ना वह अभी भी बहुत ज़्यादा हाई बना हुआ है। अगला देखते हैं तो क्या हो जाएगा इसका, इसका आप लगा दो ए, थर्टी सेवन का ए, पी आर क्यू। अगला देखते हैं thirty eight, don't ask what we are doing this time. Don't ask, ये मत पूछो कि इस समय हम अभी क्या कर रहे हैं। We don't want to give up trying, कि हम जो कोशिश कर रहे हैं ना उस कोशिश को छोड़ना नहीं चाहते, हार नहीं मानना चाहते हैं ना। गिव अप का मतलब एक तरीके से सरेंडर कर देना, हार मान जाना। तो we don't want to give up try, है ना। अब देखो आप कि क्यू क्यू आ रहा है, आर आ रहा है और पी आ रहा है। तो ऐसे मतलब मैंने आपको कई बार बताया, ऐसे में क्या होते हैं, ज़्यादातर चांस होते हैं कि जैसे ये भी क्यू से शुरू हो रहा है, ये भी क्यू से शुरू हो रहा है, तो 80% चांस बनते हैं कि आंसर जो है हमारा इनमें से हो। पक्का नहीं है 100% की होगा ही, हो सकता है चांस बनते हैं ना, इनको हम चेक कर सकते हैं। तो अब इसको हम चेक करने की कोशिश करते हैं यहाँ पे कि क्या हो सकता है। पहली लाइन हमने देखी, दूसरी लाइन देखते हैं, we don't want to give up trying, कुछ नहीं बैठ रहा समझ में। अगला देखते हैं यहाँ से कुछ हो सकता है क्या। Don't ask what we are doing this time, मत पूछो कि इस समय हम क्या कर रहे हैं। On other occasions we have time in hand, it is difficult to say if the programme can be put up at all. This time we are not only facing a lack of time but of resources as well. I am losing confidence gradually, so please see what you can do for us. तो देखते हैं इनमें से हम क्या लगाएं, कुछ ऑप्शन एक आध एलिमिनेट हो रहा है क्या? हाँ, क्यू है, आर है, पी है, तो चलो एस तो एलिमिनेट हो गया कम से कम, है ना। ये एस जो है ऑप्शन में नहीं है, तो कम से कम एस तो नहीं आएगा, पी क्यू और आर में से ही कुछ आना है। इस अब दोबारा से जो है पहला, पहली लाइन को देखो, don't ask what we are doing this time.
अब एक ध्यान देना है, कौन सी, इन दो शब्दों पे ध्यान देना आप, है ना। इस पी को देखो और इस आर को देखो। On the other occasions we have time in hand, this time, देखो थोड़ी सी विरोधाभास की बात है इसमें दोनों में, पी है और आर है, इन दोनों में क्या है, विरोधाभासी बातें जुड़ी हुई हैं। अब इनको देखना कौन सी लाइन पहले आनी चाहिए और कौन सी बाद में। On other occasions we have time in hand, कि भाई अन्य अवसरों पे हमारे पास टाइम होता है, लेकिन इस टाइम, दिस टाइम, यानी कि this time we are not only facing a lack of time, कि अब देखो कि अन्य अवसरों पे तो टाइम होता है हमारे पास, लेकिन इस बार this time we are not only facing a lack of time, हमारे पास न केवल टाइम की कमी है but of resources as well, साथ ही साथ हमारे पास संसाधनों की भी कमी है। तो पी के जस्ट बाद आर आना चाहिए, तो एक ही ऑप्शन है यहाँ पे, ये देखो पी के जस्ट बाद आर और उसके बाद में क्यू और एस तो फिर आना ही आना है। हमें बस एक कड़ी पता चल गई कि भाई अभी हम क्या कर रहे हैं ये हम हमसे मत पूछो। फिर हमें एक यहाँ पे देखा this time we are not only facing, तो पहले इसके पहले हम क्या कहेंगे, इसके पहले हम कहेंगे कि भाई अन्य अवसरों पे तो हमारे पास टाइम होता है, on the other occasions we have time in hand. इस ओकेजन की स्पेलिंग याद कर लेना अच्छी तरह से ना, स्पेलिंग मिस्टेक में बहुत पूछते हैं इसे कि भाई अन्य जो अवसर होते हैं उन अन्य अवसरों पे तो हमारे पास में टाइम होता है, लेकिन इस बार न केवल हमारे पास टाइम की कमी है बल्कि साथ ही साथ हमारे पास संसाधनों की कमी भी है। तो पी के बाद में आ गया आर, इसके बाद में आ जाएगा क्यू। क्या कहता है क्यू, इट इज़ डिफ़िकल्ट, ये कहना काफ़ी मुश्किल है कि भाई ये जो प्रोग्राम है क्या बिल्कुल समय पे can be put up at all, कि मतलब इसको समाप्त भी किया जा सकता है, इसको रखा भी जा सकता है प्रोग्राम को। और इसके बाद में आ जाएगा S, I am losing confidence gradually, मैं धीरे धीरे जो है अपना आत्मविश्वास खो रहा हूँ। So please see what you can do for us, तो कृपया आप मतलब देखो भाई कि आप मेरी मदद के लिए क्या कुछ कर सकते हो। We don't want to give up time, हम जो है कोशिश करना छोड़ना नहीं चाहते। तो इस तरह से ए हो जाएगा इसका आंसर PRQS। अगला देखते हैं 39, it was my first day in college, कि भाई कॉलेज में यह मेरा पहला दिन था। It was my first day in college, college में यह मेरा पहला दिन था। अब इसके बाद में क्या हो सकता है, they took me to their room as I entered, two seniors approached me, I was happy to follow them, they offered me to help me locate there, they forced me to part with my money and the wrist watch. चलो ठीक है, देखो ऑप्शंस क्या दे रखे हैं, पी है, क्यू है, आर है, एस है, चारों है अलग अलग है। पी है, क्यू है, आर है, एस है, चारों अलग अलग है, तो एक पता चल जाए। अब देखो कि it was my first day in college, college में ये मेरा पहला दिन था। तो जब कॉलेज में मेरा पहला दिन था, इसके बाद की क्या लाइन होनी चाहिए, क्या एस आ सकता है? They offered me to help me to locate my classroom, उन्होंने मुझे जो है पेशकश की, किस बात की पेशकश की कि भाई तुम कहो तो तुम्हें जो है तुम्हारी क्लास का पता बता दें, दे ऑफर्ड मी। अब देखो ये आ जाएगा क्या सीधा, दे के पहले आना चाहिए ना, कौन है वे दे, दे कौन है, है ना। तो भाई पहली लाइन हमारी लिखी हुई है कि it was my first day in college, college में मेरा पहला दिन था। इसके बाद आप ये लाइन बोल सकते हो क्या कि दे ऑफर्ड मी, उन्होंने मुझे जो है मदद की पेशकश की, उन्होंने मुझे मेरी क्लासरूम पता लगाने में मदद की पेशकश की। तो ये जो दे लिख रहे हैं ना, तो दे किसके लिए बोला जा रहा है उसके पहले बताना होगा ना, हमें जिक्र करना होगा। I was happy to follow them. अब देखो इसके पहले के बाद में क्या आर आ सकता है, पहले के बाद में क्या आर आ सकता है। पहली लाइन आपने कही कि यह कॉलेज में मेरा पहला दिन था, I was happy to follow them. कौन को फॉलो कर रहे हो आप पहले ये बताओगे ना, I was happy to follow them, तो एस भी नहीं आ सकता, आर भी नहीं आ सकता। They took me to their room, है ना। अब आप अगर अब आप लॉजिकल देखोगे ना तो पहले के बाद आना चाहिए क्यू, कि यह मेरा कॉलेज में पहला दिन था। जैसे ही मैंने कॉलेज में प्रवेश किया, as I enter two seniors approached me, कि भाई दो सीनियर्स जो थे वे मेरे पास आए। तो बस क्यू से शुरुआत होगी हमारे वाक्य की। अब जो है पूरा पढ़ लो आप, सी हमारा आंसर हो गया। और एक बार आप जो है अपनी तसल्ली के लिए पूरा पढ़ के देख लो कि जैसे ही मेरा एक कॉलेज में मेरा पहला दिन था, जैसे ही मैंने कॉलेज में प्रवेश किया, दो सीनियर्स जो है मेरे पास आए। इसके बाद में आप लगाओ एस, और उन सीनियर्स ने पास आके क्या कहा मेरे पास, उन्होंने मेरे पास पेशकश की किस चीज़ की, मुझे मेरी क्लासरूम का पता लगाने के लिए जो है उन्होंने मुझे जो है ऑफर दिया। इसके बाद आप आर लगा दो, I was happy to follow them, कि भाई उन्होंने जो पेशकश की ना तो मैंने जो है उनको फॉलो किया और मैं जो है खुश भी था उनको मतलब फॉलो करके, है ना। इसके बाद आप पी लगा दो कि भाई they took me to their room, कि भाई वे मुझे जो थे उनके रूम में ले गए, और रूम में ले जाके उन्होंने क्या किया, they there they forced me, वहाँ ले जाकर उन्होंने क्या किया कि मतलब ज़बरदस्ती की मेरे साथ, to part with my money, मतलब मेरा पैसा छीनने की कोशिश की। मीन पार्ट विथ का मतलब होता है अलग करना, कि भाई मुझसे उन्होंने जो है मेरा पैसा अलग करने की कोशिश की, एंड the wrist watch, और मेरी घड़ी छीनने की कोशिश की। तो बस ये हो जाएगा सी इसका, क्यू एस आर पी, है ना। भोला बाला होगा बेचारा, कोई चला गया सीनियर्स के चक्कर में आ गया, है ना, नहीं जाना चाहिए सीनियर्स के चक्कर में। चलो अगला देखते हैं, फोर्टी लास्ट है ना। अब देखो हाँ फोर्टी में क्या आना चाहिए, एग्रीकल्चर, क्या आना चाहिए इसे एग्रीकल्चर के बाद में, and food for cattle, S S R Q. तो ये क्लियर हो गया कि भाई पी नहीं आएगा, है ना, पी नहीं आएगा सबसे पहले, है ना। तो अब देखते हैं भाई क्या आना चाहिए, है ना, and food for cattle, agriculture, कि भाई ये जो एग्रीकल्चर है क्या करता है एग्रीकल्चर, एस नहीं लग रहा आपको, एग्रीकल्चर गिव्स अस फूड, कि भाई ये जब सब्जेक्ट हो गया हमारा एग्रीकल्चर, है ना, तो agriculture cotton for our cloth, agriculture raw materials and sugar cane, है ना। तो क्लियर नहीं लग रहा आपको कि भाई एग्रीकल्चर गिव्स अस फूड, कि भाई ये जो एग्रीकल्चर है इसके माध्यम से हमें फूड प्राप्त होता है। ये सब्जेक्ट हो गया, ये वर्ब हो गई हमारी, है ना। तो ये क्लियर हो गया कि भाई पहले के बाद में एस आएगा। अब या तो हमारा आंसर है डी या हमारा आंसर है ए, इनको हटा दो आप। तो अब इनमें से हमें ढूंढना है ना। तो एग्रीकल्चर गिव्स अस फूड। अब एक चीज़ और देखो आप, अब इसके बाद में क्या लगाएं, गिव्स अस फूड, उसके बाद में क्या लगा सकते हैं हम, ये लगा सकते हैं क्या, गिव्स अस फूड की भाई पहला तो एस आ गया। अब अब हमें देखना है एस के बाद में हम आर आए या पी आए, है ना, इन दोनों में से एक का पता चल जाए तो काम बन जाए हमारा, है ना, क्योंकि ए या डी में से एक लगाना है हमको। तो अब देख लेते हैं एस के बाद हम ऐसा करते हैं आर को देखते हैं, gives us food and sugar cane for our industries, अच्छा ठीक है, फॉर our industries. उसके बाद में Q, raw materials like jute, उसके बाद में P, cotton for our clothes, नहीं एकदम सही तार तालमेल बैठ नहीं रहा। इसको देखो कि भाई एग्रीकल्चर जो है गिव्स अस फूड, एग्रीकल्चर जो है हमें भोजन देता है। इसके बाद में पी देखो, कॉटन फॉर our clothes, कपड़ों के लिए जो है कॉटन देता है। इसके बाद में क्यू देखो, raw materials like jute and, अभी देखो ये जो लाइक लिखा हुआ है यहाँ पे, लाइक मतलब कि भाई जूट, अब इसी के साथ में कुछ और उल्लेख भी होगा कि लाइक जैसे कि जूट है, ये है, वो है, फलाना है, ढीकड़ा है, तो लाइक जूट एंड, तो एंड से जुड़ेंगे तो ये आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि क्यू के बाद में आर आएगा। क्यों कि देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, कच्चा माल, raw materials like jute and sugar cane. अब देखो ये कच्चा माल, जूट भी कच्चा माल होता है और ये शुगर केन भी कच्चा माल होता है ना। फिर शुगर केन से जो है बाकी चीज़ें जो है एक तरीके से प्राप्त होती है ना, कि भाई गन्ना हो गया, फिर अब गन्ने से आप जो है शक्कर बनाओगे या जो भी आपको बनाना है। तो raw materials like jute and sugar cane for our industries and food for cattle, तो इस तरह से हमारा आंसर हो जाएगा डी, है ना। तो जुड़ा हुआ है पूरा की पूरा कि भाई सबसे पहले हमें एग्रीकल्चर लगाया, एग्रीकल्चर ये क्लियर हो गया, गिव्स अस फूड। इसके बाद में हम इस कंक्लूजन पे पहुंचे कि या तो हमारा आंसर आएगा ए या फिर डी आएगा, है ना। तो ए और डी में जब हमने देखा तो एक पेयर हमें मिला, कौन सा पेयर हमें मिला, हमें पेयर मिला कि क्यू के बाद आर आना चाहिए, रॉ मटेरियल्स कच्चे माल है ना, ये दोनों साथ साथ आएंगे क्योंकि ये जूट जो है और ये शुगर केन जो है दोनों की दोनों ही हमारी जो इंडस्ट्रीज होती है ना उनके लिए कच्चे माल का काम करते हैं। तो raw materials like jute and sugar cane, तो फिर इसी में है ये पेयर हमारा, ये जो क्यू और आर के जो पेयर की मैं आपसे बात कर रहा हूँ ये पेयर सिर्फ इसी में है आंसर डी में। तो बस ये बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, तो इसका हम लगा देंगे आंसर डी। तो धीरे धीरे जो है इनको प्रैक्टिस बनाते रहें, करते रहें प्रैक्टिस, तो धीरे धीरे बनने लगेंगे, है ना, कि भाई कुछ नहीं है इनमें, थोड़ा सा इनके लिए प्रैक्टिस चाहिए होती है आपको कि भाई आपको देखना होता है बिल्कुल ध्यानपूर्वक कि कोई ना कोई हिंट वर्ड आपको दिख जाए, कोई ना कोई क्लू आपको दिख जाए, है ना। कोई बट लगा हुआ है तो अब बट है तो भाई कुछ विरोधाभासी बातें होंगी, उनसे चीज़ें जुड़ी हुई हैं। कहीं येट लगा हुआ है, है ना, कहीं ही लिखा हुआ है, कहीं शी लिखा हुआ है, तो ही और शी लिखा हुआ है तो मतलब पहले उस व्यक्ति का या उस स्त्री का जो है उल्लेख किया हो गया, उल्लेख किया गया होगा पहले, है ना, उसको देखना है आपको। कहीं वर्ब लिखी हुई है तो वर्ब के पहले आपको पता करना है कि भाई जब वर्ब लिखी हुई है यहाँ पे तो इसके पहले इसका सब्जेक्ट ढूंढो, इसका सब्जेक्ट कहाँ है ना, तो उसको जो है पता लगाओ। कहीं दिस लिखा हुआ है या दैट लिखा हुआ है तो देखो कौन किस दिस या किस दैट की बात हो रही है ना, तो उसका जिक्र किया गया होगा कहीं ऊपर, है ना। तो इन सारे हिंट्स को, और ये हिंट्स ज़्यादा से ज़्यादा हिंट्स आपको पता कैसे चलेंगे, जितनी प्रैक्टिस करोगे उसी से तो पता चलेंगे कि हाँ भाई इस तरह से भी देख सकते हैं, उस तरह से भी देख सकते हैं ना। ऑप्शंस को जो है चेक करने की कोशिश करोगे, है ना। कहीं भी डाउट रहे ना आप तो क्या किया करो, कहीं भी अगर आपको देखो डाउट लगे तो जैसे ही आपने अपना कोई ऑप्शन सेलेक्ट किया उसको एक बार एक चारों को पढ़ के देख लो, अगर वो बिल्कुल क्लियर होगा ना चारों, तो पूरी की पूरी लाइन जो है आपकी बैठ जाएगी और एकदम अंदर से आपकी आवाज़ आएगी कि बिल्कुल आंसर यही है।